हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EXAM TIME में। दोस्तों, हम यहाँ पे यूनिट नाइन के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को हल कर रहे हैं। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की जो प्री एग्ज़ाम है उसमें टेन यूनिट दी गई हैं, जिसमें हम नाइन यूनिट को कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे एक वीडियो अपलोड हो चुकी है, आपने उसको नहीं देखा तो उसे ज़रूर देखें। यह हमारी सेकंड वीडियो है सीरीज़ की। तो पिछली वीडियो में हमने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा काम नहीं कर सकता है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना था और कई बच्चों ने इसके आंसर दिए हैं। जो इसका आंसर जो सही है वो है सी, अंडरस्टैंडिंग। तो ये जो है सी, कंप्यूटर ये कार्य नहीं कर सकता है। दोस्तों, इस सीरीज़ को आप कंप्लीट करें, इसमें आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, कवर हो जाएगा, साथ ही आपकी तैयारी बहुत अच्छी होगी। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक डिजिटल घड़ी में किस प्रकार का कंप्यूटर होता है? तो इसका आंसर होगा डी, एम्बेडेड कंप्यूटर होता है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? तो इसका आंसर है डी, एक्सेल। ये हार्डवेयर नहीं है, ये सॉफ्टवेयर है। आगे है, निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी का सबसे कम एक्सेस होता है? तो जो कैश मेमोरी होती है ऑप्शन ए, इसका बहुत ही कम एक्सेस होता है, कम एक्सेस समय लगता है। अगला क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड उदाहरण है। तो यह एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, इसका आंसर होगा डी। माइक्रोसॉफ्ट हम जानते हैं कि जहाँ पे एम एस वर्ड होते हैं, हम टाइपिंग या सारे वर्क करते हैं, यह एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। अगला क्वेश्चन है कि वर्चुअल मेमोरी का आकार निर्भर करता है। तो वर्चुअल मेमोरी का आकार किस पर निर्भर करता है? पहला ऑप्शन है एड्रेस लाइंस पर, डाटाबेस पर, डिस्क स्पेस पर या ये सभी। तो इसका आंसर है ए, एड्रेस लाइंस पर। अगला क्वेश्चन है, देश का प्रथम साक्षर जिला। तो इसका आंसर है ए, ये केरल का एर्नाकुलम है। सॉरी दोस्तों, इसका आंसर होगा डी, मल्लपुरम। जी, इसका आंसर है डी, मल्लपुरम। दोस्तों, इसका सही आंसर होगा डी। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का सही, कूट से सही उत्तर चुनिए। तो ऑप्शन पहला है डॉट नेट फ्रेमवर्क माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित किया गया। सेकंड है जावा सन माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी है। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है हमारा सी, एक और दो, ये दोनों ही कथन सही हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक कंपनी के कर्मचारियों द्वारा एक ही स्थान में उपयोग किए जाने वाले अनन्य रूप से निजी नेटवर्क का वर्गीकरण। तो दोस्तों, इसका आंसर होगा बी, लोकल एरिया नेटवर्क जो एल एन लैन है, यह एक ही कर्मचारी एक ही संस्था के अंतर्गत एक नेटवर्क से कनेक्ट होकर उपयोग कर सकते हैं, यह है लैन। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, एक डेटाबेस में फील्ड होती हैं। तो यह होंगी संबंधित रिकॉर्ड्स का समूह। एक डेटाबेस में उस संबंधित रिकॉर्ड समूह का समूह होगा, मतलब इसे डेटाबेस में फील्ड होती हैं। तो इसका आंसर है सी। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है कि दस लाख बाइट्स लगभग होती हैं। दोस्तों, ये पिछले MPPSC pre exam में आ भी चुका है ऐसा एक क्वेश्चन। तो इसका सही आंसर होगा सी, एक मेगाबाइट। दस लाख बाइट्स बराबर होगा एक मेगाबाइट, जिसमें सबसे बड़ा होता है टेराबाइट और सबसे छोटा होता है किलोबाइट। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है कि सिंगल सिग्नल की शक्ति स्ट्रेंथ कम हुए बिना नेटवर्क की लंबाई बढ़ाने के लिए हम उपयोग करेंगे। तो हम यहाँ पर एक अगर सिग्नल यहाँ तक भेजा तो हम यहाँ रिपीटर लगाकर उस सिग्नल को और आगे तक भेज सकते हैं। तो इस तरीके से हम कम लंबाई बिना नेटवर्क की लंबाई बढ़ाए हुए कम स्ट्रेंथ की शक्ति को रिपीटर के द्वारा आगे और हम उपयोग में कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि यदि किसी के डोमेन नेम के आखिर में डॉट ए डी यू या एजुकेशन डॉट यू एस है तो इसका अर्थ क्या है? देखिए ई डी यू इसका अर्थ है एजुकेशन अर्थात शैक्षणिक संस्थाओं से संबंधित, और यू एस से संबंधित है यू एस ए, ये अमेरिका। तो मतलब कि डी इसका आंसर होगा कि ये यू एस ए अमेरिका में एक शैक्षणिक संस्थान है। जैसे कि MPPSC के डॉट गवर्नमेंट लिखा होता है, एम पी डॉट गवर्नमेंट मतलब मध्य प्रदेश का सरकारी पोर्टल है ये। आगे है, निम्न में से कौन सी आउटपुट युक्ति नहीं है? तो इसका आंसर होगा डिजिटल कैमरा। दोस्तों ये इनपुट होती, इनपुट डिवाइस होती है। आउटपुट डिवाइस जैसे कि drum pen plotter, C R T monitor और एयरफोन, ये आउटपुट डिवाइसेस हैं। आगे है तो इसका आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन है कि वर्ड प्रोसेस स्प्रेडशीट उदाहरण है किसका? तो ऐसे सारे ही ये जो हम वर्क करते हैं ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाते हैं, जिसमें हार्डवेयर वह होंगे, वो मतलब क्षेत्र होगा या वो इंस्ट्रूमेंट्स होंगे जिनको हम छू सकते हैं, जैसे कि सीपीयू हुआ, माउस हुआ, मॉनिटर हुआ, ये सारे आउटपुट डिवाइसेस होती हैं। इनपुट डिवाइसेस जो कि कंप्यूटर में अंदर इंस्टॉल्स होती हैं वो इनपुट डिवाइसेस हैं। और जैसे कि सॉफ्टवेयर हुआ तो एम एस वर्ड, एक्सेल, ये सारे ही एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग है। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये लगातार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से संबंधित प्री एग्जाम में हर साल एक ना एक प्रश्न आ रहा है और ये 2008 से लेके अभी तक के एनालिसिस किए गए क्वेश्चनों के आधार पर बनाई गई सीरीज है। इसकी PDF जरूर लें। तो इसका आंसर होगा कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग है तो ये दूरसंचार प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए वीडियो कॉल का परिचालन करना वीडियो कॉल कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सॉफ्टवेयर उद्योग का जनक किसे कहा जाता है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका आंसर है एफ सी कोहली को। अगला क्वेश्चन है, ऑप्टिकल फाइबर के बारे में कथन असत्य कथन बताइए। यहाँ ऑप्शन पहला है, यहाँ सिलिकॉन डाइऑक्साइड, सोडियम ऑक्साइड और कैल्शियम ऑक्साइड से मिलकर ऑप्टिकल फाइबर बनता है, ये कथन सत्य है। हमें असत्य कथन बताना है तो इसका आंसर होगा बी। ऑप्टिकल फाइबर में कुल चार परतें होती हैं, इसमें कोर, क्लैडिंग, जैकेट, फाइबर, तो ये कथन असत्य है।
आगे है ऑप्टिकल फाइबर तकनीक अवधारणा 1870 में वैज्ञानिक जॉन डीन डॉल ने दी थी, सही है। ऑप्टिकल फाइबर की पहली लाइन पुणे के शिवाजी नगर कैंटोनमेंट में बिछाई गई थी, ये भी सही है। तो हम ऑप्शन बी गलत है। आगे क्वेश्चन है, सत्य कथनों पर कूट बनाइए। देखिए ऑप्टिकल फाइबर सिलिकॉन का बना होता है जो कि बालू की रेत से प्राप्त होता है। ऑप्टिकल फाइबर पूर्ण परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है, बिल्कुल सही। ऑप्टिकल फाइबर का डिज़ाइन डच वैज्ञानिक अब्राहम हिल ने किया था। अगला ऑप्शन है कि ऑप्टिकल फाइबर आधारित suchna sanchar सेवा प्रदान करने वाली भारती एयरटेल भारत की निजी क्षेत्र की सबसे बड़ी कंपनी है। दोस्तों इसका आंसर है ए और बी, पहला और दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो हम देखते हैं एक बार, पहले ऑप्शन में था कि ऑप्टिकल फाइबर सिलिकॉन का बना होता है जो बालू की रेत में प्राप्त होता है, बिल्कुल सही। और ऑप्टिकल फाइबर पूर्ण आंतरिक परावर्तन सिद्धांत पर काम करता है, ये भी सही है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग किस क्षेत्र में नहीं किया जाता है। देखिए ऑप्शन है कृषि, लेज़र बीम, ट्रैफिक और ऑटोमेटिक टूल विथ। तो जो कृषि क्षेत्र है यहाँ पे ऑप्टिकल फाइबर का यूज़ नहीं किया जाता, तो हमारा ऑप्शन होगा ए सही। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश तंतु ऑप्टिकल फाइबर का उत्पादन करने वाला देश का पहला राज्य। दोस्तों मध्य प्रदेश बहुत से कामों में प्रथम है, तो वो बिल्कुल याद रखें। तो यहाँ पे हमारा आंसर बी है, मध्य प्रदेश प्रकाश तंतु या ऑप्टिकल फाइबर का उत्पादन करने वाला देश का पहला राज्य है। आगे है, दूरदर्शन के संकेत एक निश्चित दूरी के बाद नहीं मिल सकते क्योंकि पृथ्वी की सतह वक्राकार है। ठीक है, आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है कि नॉस्कॉम के संस्थापक कौन हैं। तो इसका आंसर है A Devang Mehta, Devang Mehta option A सही होगा। आगे देखेंगे इस अगला क्वेश्चन है, भारत में इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र सेवा कब शुरू की गई थी। दोस्तों इसका आंसर है बी 2000, वर्ष 2005 में शुरुआत की गई थी। अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान समय में विश्व का सबसे तीव्रतम गति का सुपर कंप्यूटर कौन सा है। तो इसका आंसर है ए समिट। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सुपर कंप्यूटर बनाने वाली पहली संस्था थी, तो इसका आंसर होगा ए एन ए एल नाल। अगला क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। एल ई टी चौथी पीढ़ी के वायरलेस ब्रॉडबैंड प्रौद्योगिकी है, ये बिल्कुल सही है। अगला है L E T mobile transnet sorry mobile internet access प्रदान करने वाली वाईमैक्स की प्रतिस्पर्धी है। थर्ड ऑप्शन है वाईमैक्स की तरह एल टी ई भी वायरलेस ब्रॉडबैंड सेवाएं प्रदान करेगी, परंतु वाईमैक्स में सिग्नलों का प्रसारण माइक्रोवेव द्वारा होता है, वहीं एल टी ई में इस कार्य के लिए रेडियो तरंगों का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों ये तीनों ही ऑप्शन सही हैं, तो हमारा आंसर होगा डी, ऑप्शन एक दो तीन तीनों ही सही हैं। अगला क्वेश्चन है कि ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग किन आवृत्ति की तरंगों के संचारण में किया जाता है। तो इसका आंसर है सी वन टेरा हर्ट्ज से हंड्रेड टेरा हर्ट्ज के बीच। दोस्तों यहाँ टी का हर्ट मतलब टेरा है और हर्ट्ज यहाँ आवृत्ति को मापने का यूनिट है, तो एक टेरा से हंड्रेड टेरा के मध्य होता है। अगला क्वेश्चन है कि भू तरंग संचरण में सिग्नल ट्रांसमीटर से रिसीवर तक किस पथ से गति करते हैं? तो वक्रीय गति, यह हमने पहले भी क्वेश्चन में देखा है कि पृथ्वी की सतह वक्राकार की है। अगला क्वेश्चन है कि एनिएक का आविष्कार किसने किया था? तो इसका आंसर है सी, जॉन मुचली ने। दोस्तों सूचना एवं संचार से सम, जो टॉपिक है इसमें हमारे सेवेंटी क्वेश्चंस हैं, तो हम थर्टी फाइव क्वेश्चंस जो हैं वो इस वीडियो में करेंगे। उसके सेकंड पार्ट जो होगा इसमें हम थर्टी फाइव क्वेश्चंस को कंप्लीट करेंगे। अगला क्वेश्चन है कि प्रथम मैक्रो माइक्रो प्रोसेसर कौन था? तो यह है इंटेल फोर थाउजेंड फोर। इंटेल चार हज़ार चार जो था ये प्रथम मैक्रो माइक्रो प्रोसेसर था। अगला क्वेश्चन है कि भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर कौन था? तो इसका आंसर है बी फ्लोसोवर। अगला क्वेश्चन है कि पहला कंप्यूटर नेटवर्क था, तो ये था ईथरनेट, ये पहला इंटर, कंप्यूटर इंटरनेट था। इसके बाद इंटरनेट का विकास हुआ। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सुपर कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? तो भारत में कहा जाता है पंडित विजय पांडुरंग भटकर को, ऑप्शन बी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सर्वप्रथम टेलीफोन सेवा कब शुरू की गई थी? इसका आंसर है 1881 में। दोस्तों वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करें और मिलते हैं अगली वीडियो में। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्राई की स्थापना कब की गई थी, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना बिल्कुल ना भूलें।